साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, जैसा कि कल आपको बता दिया गया था कि आपका नोटिफिकेशन आ गया है आपके आईसीएमआर जेआरएफ 2024 के आंसर की के रिगार्डिंग। तो रात को जो है ये आपका लिंक भी आपका प्रॉपर एक्टिवेट कर दिया गया था, बट अभी बच्चों में काफी कंफ्यूजन है कि आपका आंसर की जो एनटीए ने बताया है वो कहाँ पे अपलोडेड है और रिस्पॉन्स शीट को भी डाउनलोड करने में प्रॉब्लम आ रही है। तो सबसे पहले हम स्टेप बाय स्टेप सारी चीजों को समझेंगे और मैं आपको यहाँ पे ये भी बता दूं कि आपका जो एनटीए द्वारा आंसर की है वो भी आपका अपलोड कर दिया गया है, बट थोड़ा सा उसको देखने का तरीका आपका डिफरेंट होगा, तो उसको हम यहाँ पे समझेंगे और बहुत ध्यान से आप पर्टिकुलर इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि आपको किस तरीके से अपने रिस्पॉन्स शीट को मैच करना है। तो सबसे पहले आपको DHR ICMR की वेबसाइट पे जाना है, एग्जिस्टिंग यूजर लॉगिन पे क्लिक नहीं करना है। आपको अपना आंसर की देखने के लिए आपको आंसर की चैलेंज जो यहाँ पे now live दिया गया है इस पर्टिकुलर लिंक पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे ये आपको पर्टिकुलर इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर डालना है, डीओबी डालना है, एग्जाम की डेट जो कि आपकी 14 सितंबर थी, बैच में आपको 12:30 बजे से आपका एग्जाम था तो वो आपको शो करेगा और यहाँ पे आपको ये पर्टिकुलर कैप्चा डालना है और उसको सबमिट कर देना है। जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपको ये पर्टिकुलर ऑब्जेक्शन ट्रैकर टाइप का यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे मेंशन है। जैसे यहाँ पे डिक्लेरेशन को आप क्लिक करेंगे तभी आप अपने व्यू अटेम्प्टेड क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे ये आपको आपका क्वेश्चन पेपर जो होगा बेटा वो आपको यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज है कि आपकी आंसर की कहाँ है। जैसे सपोज अगर मैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की बात करूं तो देखने का नजरिया भी आप यहाँ पे समझ लीजिए कि आपका ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, क्वेश्चन आईडी है, ऑप्शन आईडी है। इस बच्चे ने इस क्वेश्चन का आंसर सेलेक्ट नहीं किया है, ठीक है, not answer किया है तो यहाँ पे not answer लिखा हुआ है। अगर आपने चूज किया होता तो कौन सा ऑप्शन आपने चूज किया है वो यहाँ पे मेंशन होता। अब ऑप्शन आपका कैसे सही है या कौन सा एनटीए ने आपको ऑप्शन दिया है उसको चेक करने का जो तरीका है बेटा वो ये है कि जब आप इनकी नोटिस में जाएंगे, जो आपकी कल की तारीख में जो आपकी नोटिस आई थी उसमें एक ऑप्शन में यहाँ पे ये दिया गया था कि आपको अपने अटेम्प्टेड क्वेश्चन पेपर को देखना है, चैलेंज करने के लिए प्रक्रिया दी हुई थी और उसी में ही आपको बताया था कि जो ऑप्शन आईडी जो रेड कलर में होगा, next the question under the column suggested correct response stand for the correct answer key to be used by the NTA. कहने का अर्थ यह है कि जब आप ऑब्जेक्शन ट्रैकर के टैब को आपको ओपन रखना है और मान लो कि यहाँ पे सेक्शन सी बायोकेमिस्ट्री सेलेक्ट है, कोई क्वेश्चन नंबर को मैंने सेलेक्ट किया, रॉन्ग आंसर है और यहां पर जो आपको दिखा रहा है सजेस्टेड करेक्ट रिस्पॉन्स, ये है एनटीए द्वारा आंसर की। तो यानी कि उन्होंने बहुत ही एक तरीके से अगर मैं कहूं तो बहुत ही वाहियात तरीके से उन्होंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है कि आपको हर पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए जाके क्वेश्चन आंसर आपको चेक करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है 22771, इसका जो यहाँ पे राइट आंसर है वो 068 है। तो अगर आप इसमें सेलेक्ट करना चाहें, तो अगर आप इसको देखना चाहें तो आप यहाँ पे कंट्रोल एफ से करके आप यहाँ पे देख लो सेवन वन करके, ठीक है, सेवन वन करके जब आप सेलेक्ट करेंगे ये पर्टिकुलर क्वेश्चन आईडी का जो नंबर है seven four nine five seven two two seven one, ठीक है, अगर मैं इस तरीके से यहाँ पे कर दूं टू टू सेवन वन, तो ये आपको क्वेश्चन आईडी मिल गई। और इसका जो राइट आंसर है बेटा जी वो आपका जीरो सिक्स एट क्वेश्चन की राइट आंसर है, यानी कि ऑप्शन फोर जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। तो इस तरीके से इन्होंने इतना खतरनाक तरीके से यहाँ पे बना के रखा है, जैसे लग रहा है कि क्या ही हो जाएगा। तो आपको अगर मान लीजिए कि कोई दूसरे क्वेश्चन का सेलेक्ट करना है, मान लो कि आपको सेवेंटी फोर क्वेश्चन नंबर का देखना है, तो यहाँ पे आप जब सेलेक्ट करेंगे तो ये ऑटोमेटिक चेंज होगा। हालांकि थोड़ा सा इनका वेबसाइट प्रॉब्लम कर रहा है, तो हो सकता है कि आपको बार-बार लॉगिन करना पड़ जाए, बट प्रक्रिया तो बेटा जी यही है, आपको रॉन्ग आंसर पे क्लिक करना होगा और ये जो होगा ये ऑटोमेटिक जो होगा वो यहाँ पे चेंज होगा। हालांकि यहाँ पे ये वेबसाइट फंस रही है, हो सकता है कि दो घंटे चार घंटे बाद ये चीज सिस्टम काफी स्टेबल हो जाए, या आप किसी और ब्राउजर पे भी ट्राई कर लीजिएगा, क्योंकि मैंने अभी क्रोम पर ओपन किया है, हो सकता है फायरफॉक्स पे अगर आप ओपन करते हैं तो ये चीजें रेक्टिफाई हो जाए, ठीक है। बट अभी जैसे मैंने यहाँ पे चेंज किया तो आपको यहाँ पे थोड़ी सी यहाँ पे समस्याएं जो है वो आपको देखने को मिलना शुरू हो जाती हैं कि सही तरीके से ये चेंज नहीं हो रहा है। लेकिन वापस से अगर आप लॉगिन आईडी करके वापस आएंगे देन आपको यहाँ पे चीजें जो होंगी वो आपको सही तरीके से क्या हो जाएंगी, आपको विजिबल हो जाएंगी, ठीक है। तो ये इनकी जो प्रक्रिया है, अगर ये इसको शॉर्ट तरीके से दे देते तो बहुत अच्छी बात थी, बट मैंने आपको क्लियर कट तरीके से दिखा दिया कि आपकी आंसर की है कहाँ पे। अब सपोज that यहाँ पे जो ये प्रॉब्लम फेस हो रही है, अब यहाँ पे आप क्वेश्चन नंबर भी नहीं शो कर रहा क्योंकि इनकी वेबसाइट जो डिजाइन किया है वो उसकी प्रॉब्लम है। तो अगर आप इसी को ही क्या करेंगे, अगर आप इसको लॉग आउट कर देंगे बेटा जी और वापस से जब आप आएंगे ना तो आप किसी क्वेश्चन को जब आप सेलेक्ट करना देखना चाहेंगे तब आपको पता चल जाएगा कि उस क्वेश्चन की राइट आंसर क्या है। तो मुझे लगता है कि यहाँ तक हमने आपको क्लियर कर दिया है, आपको काफी अच्छा लगा होगा, जो आपकी क्वेरी थी, जो आपका डाउट था वो आपका क्लियर हो गया होगा। बाकी इसके रिगार्डिंग जो क्वेश्चन पेपर का सोल्यूशन का वीडियो है वो हम कोशिश करेंगे कि आपको जल्द से जल्द जो है वो आपको प्रोवाइड किया जाए। बट अभी आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो गई है कि आपका आंसर की है कहाँ पे। तो आंसर की आपको दिया गया है वो मैंने आपको दिखा दिया है। थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत वाली बात है कि आपको बार बार लॉग आउट लॉग इन करना पड़ सकता है, आप डिफरेंट ब्राउजर पे भी ट्राई करेंगे तो क्या पता चीजें रेक्टिफाई चले। तो ये चीजें था, आशा है कि ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन, ये सारी चीजें आपको अच्छी लगी होगी। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very.